इबरानियों के नाम पत्री, चौथा अध्याय उसने कहा कि मैंने अपने क्रोध में शपत खाई कि वे मेरे विश्राम में प्रवेश करने न पाएंगे, यदिपी जगत की उत्पत्ती के समय से उसके काम हो चुके थे, क्योंकि सात्मे दिन के विश्य में उसने कहीं यों कहा है कि परमेश्वन ने सात्मे दिन अपने सब काम प्रवेश न करने पाएंगे. तो जब यह बात बाकी है कि कितने और हैं जो उस विश्राम में प्रवेश करें और जिन्हें उसका सुस्मचार पहले सुनाया गिया, उन्होंने आग्या ना मानने के कारण उसमें प्रवेश न किया, तो फिर वह किसी विशेश दिन को ठहरा कर इतने दिन के बाद दाओद की पुस्तक में उसे आज का दिन कहता है, जैसे पहले कहा गया कि यदि आज तुम उसका शब्द सुनो, तो अपने मनों को कठोर न करो, और यदि यहोशु उन्हें विश्राम में प्रवेश कर लेता, तो उसके बाद दूसरे दिन की चर्चा न होती, सा जान लो कि परमेश्र के लोगों के लिए सब्द का विश्राम बाकी है, क्योंकि जिसने उसके विश्राम में प्रवेश किया है, उसने भी परमेश्र की नाई अपने कामों को पूरा करके विश्राम किया है, सो हम उस विश्राम में प्रवेश करने का प्रयत्न करें ऐसा ना हो कि कोई जन उनकी नाई आग्या न मानकर गिर पड़े क्योंकि परमेश्वर का वचन जीवित और प्रबल और हर एक दोधारी तलवार से भी बहुत चोखा है और जीव और आत्मा को और गांठ गांठ और गुदे गुदे को अलग करके वार पार छेदता है और मन की भावनाओं और विचारों को जाचता है और स्रस्टी की कोई वस्तु उससे छिपी नहीं है बरन जिस से हमें काम है उसकी आँखों के सामने सब वस्तु में खुली और बेपरद हैं तो जब हमारा ऐसा बड़ा महायाजक है जो स्वर्गों से होकर गया है अर्थात परमेश्वर का पुत्र ईशु तो आओ हम अपने अंगिकार को दरता से थामे रहें क्योंकि हमारा ऐसा महायाजक नहीं जो हमारी निरबलताओं में हमारे साथ दुखी न हो सके बरन वह सब आतों में हमारी नाई परखा तो गया तो भी निश्पाप निकला इसलिए आओ हम अनुग्रह के सिहासन के निकट ही आओ बांध कर चलें कि हम पर दया हो और वह अनुग्रह पाएं जो आवशक्ता के समय हमारी सहायता करें